तो हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो चानल टॉइज गेम्स इन स्पोर्ट्स तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एडवांस पॉकेट बॉय पॉर्टेबल मुल्टि प्लेयर यह एक हैंड पीस पी है जो की काफी इंट्रेस्टिंग मतलब बहुत ही मज़ेदार है मैं आपक को आज इसका अन्बॉक्सिंग और रिव्यू करके बताऊंगा पूरा सो यह बैक पोर्शन है जहां पर हम उसके जो कुछ स्पेसिफिकेशन है वो देख लेते हैं क्या-क्या है सो यहां पर आपको 4.3 LCD इंचिस में मिल जाएगा और HD वीडियो के है और कुछ बहुत सारे अ और इसके स्पेसिफिकेशन देख लेखते हैं बैसिकली सो यह जो चार्जर है आपको दिख रहा है यहां पर एक मिट मैं इसको थोड़ा प्रॉपर्ली फोकस कर लेता हो के सो यह 100 वोल्ट के नियरबाय का चार्जर स्था 240 वोल्ट तक यह कुछ औडियो वीडियो केबल्स ह और इसके अलावा जो हमारा मीन यहां पर है कंपरेंट वो है हैंड पीएसपी सो लुक और फिल बहुत ही मज़ेदार है काफी अच्छा है यह और अभी हम इसको उपन करके देखेंगे उससे पहले मैं आपको बता दू यहां पर आपको साइड में से ओन करना होगा इसका ब और लेफ्ट हैं द कंट्रोलर है राइट हैंड पर बटन से आपने ऑद उसके और उसके बाद यह ऊपन हुकुत लगा है and PSP के अंदर so इसमें कई सारे features है आप इसमें जो है camera भी access कर सकते हो उसके gallery भी access कर सकते हो games भी खेल सकते हो so हमने first game select किया है I hope आपको थोड़ा सा clear देखने को मिलेगा यहापे friends एक चीस रहे गया था वो ear cords याने earphones भी है इसके अंदर जो कि आप use कर सकते हो so यह game हमने चालू किया so performance wise तो best game है यह already इसका graphics भी अच्छा है आपको थोड़ा बहुत camera के visibility के हिसाब से उतना नहीं समद में आएगा लेकिन जब आप हाथ में इस hand PSP को लोगे तो आपको समद में आएगा कि वाकई में मज़ेदार चीज आई है so इसमें battery low है अभी तो बट फिर भी जितना हो सकेगा possible होगा उतना मैं आपको operate करके बता दूँगा यह इसके features आपको बता दूँगा so हम लोग दिखते try करते कुछ open होता है तो so यहाँ पर camera app open हो चुका है नहीं open तो नहीं हो रहा because जो power है वो low है but इसका camera जो pixels है उतना like एकदम भी heavy नहीं होगा but okay ओके आपको जो click लेना है वाप ले सकते हो और clear pictures आने के chances है but एकदम भी heavy megapixel वाला नहीं है so फिलाल तो यह जो है open नहीं हो रहा है क्योंकि battery बहुत ही low है आप देख सकते हो top right में बिल्कुल भी battery नहीं है so next देखते कुछ try करते है game वगेरा open होता है याने so यह हमारा file manager है जहाँ पर आप देख सकते हो जो games वगेरा है music है क्या-क्या है वो भी आप access कर सकते हो यहां से एक directory type है so यहां से आप access कर सकते हो वो भी सब कुछ copy करना है move करना है so वो function भी यहां पर available है जिसे कि आप यहां पर TF card या जो normal जो like memory card रहता है वो भी आप इसमें insert कर सकते हो games वगेरा आप उसमें upload करने के बाद जो है यहां पर use कर सकते हो और game scale सकते हो इसमें so इसमें limited space है इसके अलावा जो है आप game जो है इसमें अलग से जो है upload कर सकते हो so फिलाल तो यह वो for reference so इसका unboxing और review कर लिए हमने so बाकी आज के लिए इतना ही बस so please like करना, share करना और subscribe करना so मिलते हैं next video में so thank you and bye-bye